हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं GK nice YouTube channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे, भारतीय संविधान से संबंधित है। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन है। तो इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी तरीके वीडियो आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में पूना समझौता हुआ, तो उसमें क्या प्रावधान था? देखिए, बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में 1932 में पूना समझौता हुआ, उसमें बी आर अंबेडकर की मांग थी हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र चाहिए। यानी ऑप्शन डी सही आंसर होगा, हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सूची फर्स्ट का सूची सेकंड के साथ मिलान करना है। सूची फर्स्ट यहाँ पर दी गई है और सूची सेकंड। सूरत विभाजन, सांप्रदायिक अधिनिर्णय, सर्वदलीय सम्मेलन, पूर्ण स्वराज का संकल्प। देखिए, सूरत विभाजन जो हुआ था आपका 1907 में हुआ था, ठीक है ना। 1907 में आपका सूरत विभाजन हुआ था। सांप्रदायिक अधिनिर्णय हुआ था 1932 में, ठीक है। यानी कि चार तीन ये सीरीज हमारी यहाँ पर बनती जा रही है। और सर्वदल सर्वदलीय सम्मेलन ये हुआ था 1928 में, ठीक है। और पूर्ण स्वराज का जो संकल्प हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर श्रृंखला बनती है चार तीन दो एक, ये हमारी यहाँ पर श्रृंखला बनती है। तो यहाँ पर श्रृंखला बननी है ऑप्शन बी चार तीन दो एक, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सही आंसर हो जाएगा एम एन रॉय के द्वारा। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा, M N Roy. Next question है, संविधान सभा को कितने किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू। तो मूर्त रूप किसने प्रदान किया था? जवाहरलाल नेहरू ने किया था। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1936। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और कमेंट्स ज़रूर करके बताएं कि क्वेश्चन कैसे लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू ने 1938 में वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा की गठन की मांग की थी, तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह एक मौलिक संविधान है, यह दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित है, यह दूसरे देशों के संविधान की बिल्कुल नकल है, उपयुक्त सभी कथन गलत है। तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित है, तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। ये कथन बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर कौन सा कथन सही है पूछा गया है। भारत का संविधान भारत में संसदीय पद्धति की सरकार की व्यवस्था करता है, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना की गई, बिल्कुल ये भी सही है। और भारतीय संविधान भारत में विधि के शासन की व्यवस्था करता है, बिल्कुल ये भी सही है। यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में में से किस देश का अनुसरण किया गया है? यानी कि मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? तो फ्रेंड्स मौलिक अधिकार लिए गए हैं अमेरिका से। कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका से। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? देखिए यहाँ पर पूछा गया संसद कहाँ से ली गई है, यानी संसदीय प्रणाली भारतीय संविधान में किस देश के संविधान से उठाई गई है? तो सही आंसर हो जाएगा ब्रिटिश संविधान से। संसद कहाँ से ली गई है? ब्रिटिश से ली गई है, ठीक है, ब्रिटेन से। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान निर्माताओं ने न्याय पुनरावलोकन के विचार को ग्रहण किया है, यानी कि न्यायिक पुनरावलोकन कहाँ से लिया गया भारतीय संविधान में? तो फ्रेंड्स ये लिया गया है अमेरिका से, ठीक है ना। न्यायपालिका कहाँ से ली गई? अमेरिका से ली गई। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में की गई है? तो इसके लिए हमें भाग देखने होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं भाग दिए गए। भाग फर्स्ट में क्या है? संघ और उसका राज्य क्षेत्र है, अनुच्छेद एक से चार तक, ठीक है। भाग दो नागरिकता, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह नागरिकता आती है भाग दो में, और भाग तीन में आते हैं मौलिक अधिकार, अनुच्छेद है इसके बारह से पैंतीस, और भाग चार में आते हैं राज्य की नीति के निर्देशक तत्व, इनमें आते हैं अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। भाग का चार क्या है मौलिक कर्तव्य, अनुच्छेद इसका जो बनता है इक्यावन का क्या बनता है, ठीक है। भाग पाँच है संघीय कार्यपालिका, अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक आता है। भाग छः राज्य आते हैं, भाग छः में अनुच्छेद हो गया एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस, ठीक है। तो ये हमारे भाग हो गए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है कार्यपालिका, देखिए कार्यपालिका है आपकी भाग पाँच में, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा भाग पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है? देखिए फ्रेंड्स नागरिकता भाग सेकंड में नागरिकता हमने आपको दिखाया था, भाग सेकंड में नागरिकता, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस एक अनुच्छेद यानी अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषदों से है? तो सही आंसर हो जाएगा छठी अनुसूची। छठी अनुसूची में आपका स्वशासी जिला परिषद, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। सी डी एस दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है, इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो फ्रेंड्स बाईस भाषा यानी कि रा, जो राजभाषाएं हैं वे हैं आठवीं अनुसूची में। किस अनुसूची में? आठवीं अनुसूची में। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आठवीं अनुसूची में भाषाएं हैं, ठीक है, तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी भाषाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? ठीक है ना, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा यहाँ पर पूछी गई है, तो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद उनतालीस में। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा, अनुच्छेद उनतालीस में क्या है? कल्याणकारी राज्यों की अवधारणा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? यानी ग्राम पंचायत किस अनुच्छेद में यह पूछा गया है यहाँ पर, तो ग्राम पंचायत है अनुच्छेद चालीस में। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, अनुच्छेद चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा इक्यावन के ए में, यानी इक्यावन का क्या भी इसको बोल देते हैं। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा चार के क्या में, ठीक है। तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए थे अनुच्छेद इक्यावन के क्या में या इक्यावन के ए में, तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? ठीक है ना, तो मौलिक कर्तव्य हैं अनुच्छेद इक्यावन के ए में, ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषागत आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए भारत सरकार ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति की थी। देखिए दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ था, राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति की गई थी, जिसकी रिपोर्ट के आधार पर उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम संसद ने पारित किया था। इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे जो आपका राज्य पुनर्गठन बना था, तो इसके यहाँ पर अध्यक्ष पूछा गया है, तो सही आंसर हो जाएगा option A justice Fazal Ali, ठीक है ना। इसमें तीन सदस्य, एक सदस्य था, तीन सदस्य थे, एक अध्यक्ष और दो इसके सदस्य थे, ठीक है ना। एक कुंजरू थे, हृदयनाथ कुंजरू, ठीक है ना, जो इनके इसके सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन, ये पारित हुआ यहाँ पर पूछा गया, ठीक है ना, पारित हुआ है तो उन्नीस सौ छप्पन में पारित हुआ था। बीस क्वेश्चन में यहाँ पर देखा आपने, उन्नीस सौ छप्पन में पुनर्गठन अधिनियम संसद ने पारित किया था, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छप्पन में राज्यों का पुनर्गठन करने से कितने राज्य और कितने संघ क्षेत्र बने थे? देखिए उन्नीस सौ छप्पन में जब राज्य पुनर्गठन आयोग की आयोग जो पारित हुआ था उसमें चौदह राज्य और छह संघ राज्य क्षेत्र बने थे। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता निम्नलिखित में से किन विधियों द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो फ्रेंड्स नागरिकता किन विधियों द्वारा प्राप्त की जा सकती है? जन्म द्वारा, अनुवांशिकता द्वारा, पंजीयन पंजीयन द्वारा या अनुरोध द्वारा। देखिए नागरिकता जो ग्रहण की जा सकती है दो व तीन को मिलाकर, अनुवांशिकता द्वारा और पंजायनी द्वारा, ठीक है ना। दो और तीन सही आंसर होगा, ऑप्शन सी इसमें कोट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा संसद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद या अनुच्छेदों के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्रदान या शक्ति प्राप्त हुई है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद चौदह, पंद्रह व सोलह, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। यूपीपीसीएस 2001 का एक क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि के समान समानता का अधिकार है। तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा नागरिक अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? देखिए छुआछूत उन्मूलन जो आती है अनुच्छेद सत्रह में आती है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप में अस्पृश्यता निषेध के लिए प्रावधान है? तो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। ये छुआछूत जो उन्मूलन है ये अनुच्छेद सत्रह में ही है, इसको अस्पृश्यता निषेध भी बोल दिया जाता है। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानता का अधिकार भारतीयों के लिए सुनिश्चित करता है। तो सही आंसर हो जाएगा धार्मिक समानता, आर्थिक समानता और सामाजिक समानता, ये सभी सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी सही आंसर होगा, उपयुक्त सभी। तो सही आंसर ऑप्शन डी है। तो गाइज वीडियो अच्छी लगी हो, क्वेश्चन अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर ले। Thanks for watching.